खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। जी हाँ प्यारे साथियों, railway ALP, railway technician या तो ग्रुप डी वाले बच्चे जो कि रेलवे डिपार्टमेंट में कहीं ना कहीं वैकेंसी का इंतजार करते या तो जॉब के लिए वेट कर रहे थे, उनके लिए एक और नई खुशखबरी रेलवे डिपार्टमेंट की तरफ से कहीं ना कहीं उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी कर दिया गया है। प्यारे साथियों, सबसे पहले मैं बता दूंगा कि आप लोग को एएलपी की वैकेंसी दी गई थी कुछ दिन पहले और जिसमें आपको कहीं ना कहीं कम सीटें दिख रही थी, जिसमें आपको कम सीटें बताई जा रही थी। उसके बाद आप लोग कहीं ना कहीं ज़्यादा परेशान थे और आप लोग को लग रहा था कि सिलेक्शन लेना कहीं ना कहीं ज़्यादा कठिन हो जाने वाला है। तो आप लोग के लिए रेलवे डिपार्टमेंट ने एक खुशखबरी जारी किया है, एक खुशखबरी का नोटिफिकेशन दिया है जो कि हम आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोग इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि उन्हें भी इस खुशखबरी का अंदाज़ा लग सके, उन्हें भी इस खुशी के न्यूज़ का पता चल सके। तो सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को शेयर कर देंगे और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके चैनल पर पूरा शुरू से अंत तक वीडियो को देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि रेलवे डिपार्टमेंट की तरफ से ऐसी कौन सी खुशखबरी निकल कर आ रही है जो कि हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं या तो आपका भाई आपके साथ साझा करने की कोशिश कर रहा है। तो चलिए सबसे पहले मैं बता दूं कि रेलवे डिपार्टमेंट ने एक नई नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें आप लोग को Technician की वैकेंसी के बारे में कहीं ना कहीं बताने की बात की गई है। आप लोग को Technician की वैकेंसी कब दी जाएगी, Technician का भर्ती कब होगा, ये सारी टाइमलाइन आप लोग को जारी कर दिया गया है। इसके लिए सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको करना क्या है। तो आपको सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में, डेस्कटॉप में या तो कंप्यूटर में सबसे पहले कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना है और वहाँ पर आपको सर्च करना है R R B Bhopal government dot in, जो कि आपका ऑफिशियल वेबसाइट है गवर्नमेंट का, रेलवे भर्ती बोर्ड का, भोपाल का, जहां को आपको सर्च करना है। आपको दिखा दें ये रेलवे भर्ती बोर्ड भोपाल का ऑफिशियल वेबसाइट है, railway recruitment board of Bhopal, ठीक है। उसके बाद मैं बता दूं हम भोपाल के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं, जहां पे आपको दिखा दें कि ये उनकी नोटिस बोर्ड है जहां पे आपको एम्प्लॉयमेंट नोटिस दी जाती है। उसके बाद आपको बता दें एएलपी की जब वैकेंसी आई थी तो सी एन नंबर जीरो वन दो हज़ार चौबीस की नोटिफिकेशन इन्होंने यहाँ लगाई थी और इसके बाद जो वैकेंसी आपको इशू कर दी जाती है उसकी नोटिफिकेशन यहाँ आ जाती है। उसके अलावा जो कि कोई नई नोटिफिकेशन या तो अपडेट होती है वो कहीं ना कहीं ये लोग आगे लगाते हैं। आपको दिखा दें यहाँ पे latest update of all centralised employment and other notice, मतलब कि अदर नोटिस जो होती है या तो सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट के लिए जो भी बातें होती हैं, अपडेट देना होता है, वो ये लोग यहाँ लगाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको नई चीज़ बताने की कोशिश करूँगा जो कि भोपाल के साइड पे लगा है सी एन नंबर जीरो दो स्लैश दो हज़ार चौबीस, मतलब कि आप लोग इतने दिन से ए एल पी की वैकेंसी देख रहे थे और उसमें जीरो वन दो हज़ार चौबीस बताया जा रहा था। अब ए एल पी की वैकेंसी की बात हुई है तो जीरो दो दो हज़ार चौबीस में कहीं ना कहीं आप लोग को सी एन नंबर देखने को मिल रहा है। डेट आप देख सकते हैं इकतीस एक दो हज़ार चौबीस, मतलब कि आज के दिन कुछ समय पहले, आधे घंटे पहले ये नोटिफिकेशन आया है। हम आप लोग के साथ जुड़ चुके हैं आप लोग को बताने के लिए। उसमें आप देख सकते हैं recruitment of technician tentative timeline under C N number zero दो दो हज़ार चौबीस, मतलब कि Technician के लिए क्या है, Technician के लिए आपको टेंटेटिव टाइमलाइन दिया गया है, जो कि आपको 2024 में कहीं ना कहीं आपके लिए Technician की वैकेंसी आने वाली है। तो प्यारे साथियों, सबसे पहले मैं बता दूं कि टेंटेटिव टाइमलाइन दिया गया है, तो इसमें आपकी वैकेंसी कब आएगी, कितनी सीटें होंगी, क्या क्या शेड्यूल होने वाला है, आपका सिलेबस क्या क्या होने वाला है, ये सारी चीज़ हम आपके साथ डिस्कशन कर लें, आपको सारी चीज़ बता दें। तो हम सबसे पहले इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे और आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे पास नोटिफिकेशन डाउनलोड होकर कहीं ना कहीं आ जाएगा। आप देख सकते हैं हमने डाउनलोड कर लिया नोटिफिकेशन को और आप देख रहे हैं government of India ministry of railway railway recruitment board Bhopal. तो आप लोग देख सकते हैं भोपाल की तरफ से ये बताया गया है, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का है। आपको बता दें सी एन नंबर जीरो दो requirement of technician tentative timeline. तो टेंटेटिव टाइमलाइन है, जैसे कि हमने आपको बताया था कि आपका जो Technician का अपडेट दिया था एडवांस नोटिस, और एडवांस नोटिस के बाद अब टेंटेटिव टाइमलाइन आ चुका है। Tentative number of vacancy about nine thousand, मतलब कि 9000 प्लस सीट कहीं ना कहीं आपको टेंटेटिव दिखाया गया, मतलब कि आपकी Technician में आने वाली है। अब बारी बारी से कुछ पॉइंट्स दिए गए, उस पॉइंट्स को पढ़ के आपको समझाने की कोशिश करते हैं। Publication of notification in employment news February 2024, मतलब कि ये 2024 के फरवरी मंथ में कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के तहत आपको बताया जाएगा, मतलब कि न्यूज़पेपर जो होता है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के माध्यम से आप लोग को फरवरी माध्यम में इसकी जानकारी दे दी जाएगी। उसके बाद सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, मतलब कि आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन जो करेंगे वो कब कर सकते हैं, तो मार्च से अप्रैल 2024, मतलब कि अप्रैल मार्च से लेके मार्च से लेके अप्रैल मार्च के बीच में कर सकते हैं आप इसकी एप्लीकेशन। उसके बाद बताया गया the computer based test C B T S are tentatively schedule to be held between October से दिसंबर के बीच में, मतलब कि अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आप लोग का सी बी टी एग्जाम लेने का बात कहा गया है Technician वाले बच्चों के लिए जो Technician का फॉर्म भरना चाहते हैं। Short list for document verification will be released in February 2025। इस हिसाब से आप जान सकते हैं कि फरवरी में इन्होंने कहीं ना कहीं इस वैकेंसी को पूरा करने की बात कही है। इसके अलावा मैं बता दूं कि रेलवे डिपार्टमेंट में अभी बच्चों की तरफ से कहीं ना कहीं बहुत सारे प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं, इसकी वजह से रेलवे डिपार्टमेंट पहले ही सचेत थे और वो पहले ही आप लोग को नोटिस दे दिया, प्लीज़ नोट कि the centralised employment notice for the next cycle of requirement of the post of technician, मतलब कि Technician की अगली साइकिल, मतलब कि अगली वैकेंसी कब आएगी, तो इसके बारे में इन्होंने पहले ही खुलासा कर दिया। Provisionally planned for the issue in April 2025, मतलब कि फरवरी में इनका सिलेक्शन कंप्लीट हो जाएगा और ये अप्रैल में कहीं ना कहीं 2025 के अप्रैल में फिर से नई वैकेंसी देने की बात कर रहे हैं, जो कि नया नोटिफिकेशन निकलकर आप लोग के लिए Technician वाले बच्चों के लिए निकल कर आया है। तो प्यारे साथियों, हमने आप लोग के साथ यही नोटिफिकेशन था जो कि आप लोग के साथ शेयर करनी थी। ये आप लोग के लिए कहीं ना कहीं एक और न्यूज़ है, एक और खुशखबरी है जो कि आप लोग को बतानी थी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे थे जो टेक्निक ALP में सिलेक्शन नहीं ले सकते हैं, उनको कहीं ना कहीं फिजिकल कोई दिक्कत है, तो वो कहीं ना कहीं Technician का इंतजार करते हैं। और Technician की भी कहीं ना कहीं टेंटेटिव नंबर ऑफ वैकेंसी भी देख लीजिए 9000 है और टाइमलाइन भी आपको पूरा पूरा दे दिया गया है। तो ये हमारी तरफ से जानकारी थी जो कि हमने आपको बताया।
आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को आप कहीं ना कहीं दोस्तों में शेयर कर देंगे, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे अगर नए होंगे तो, पुराने होंगे तो लाइक करके दोस्तों में शेयर कर दें। हम मिलेंगे, आपका भाई मिलेगा आपसे अगली वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ, अच्छी नोटिफिकेशन, जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आता है, जैसे भी गुड न्यूज आती है, हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।